तो अभी मैं आपके साथ शीर करने वाला हूँ आपकी 26 जुलाई को होने वाले नीट टुरेजन 20 एक्जाम की पिर्परेशन की स्ट्राइडजी को जिसको अगर आप फॉलो करेंगे वह बहुत ही अच्छे से तो अगर आप जीरो लेवल से भी स्टार्ट करते हो तो भी आप 600 सो प्लस-मार्क्स को स्कूर कर सकते हो इजीली ना हम स्टेटीज की बात करते हो सबसे पहले आपको एक 30 दिन के इस्टेज बिनानी सबसे पहले कि जिसके अंदर आपको करना है अपना सेलेवर्स को complete और इसके साथ साथ आपको जितने भी chapters होते हैं जो भी आप complete कर रहे हो उ तो कोशिच यह करने कि इनमें से मैक्सिमम को हम 30 दिन के अंदर कंप्लेट करी लें अब देखे जब आप इस वीडियो को देखो गे उसके इसाब आपके पास दिन बचेंगे लेकिन आपके पास 70 देस तो बची जाएंगे करना प्लस फुलवस का पेपर को है वह सॉल करना है उसके साथ में पेपर होते हैं उसको ब्हूंद करना है और यह आपका हुज आएगा 14 डेस के अंदर रिविजन करना मतलब यह है कि आप जो सारे इंप्वाइंट्स हैं तारे इंप्रूंटन जीतने टॉपिक्स हैं और जो लग रहा है उसके अच्छे पढ़ लेना है और पूरा रिविजिन का मतलब कि पूरा ही रिविजिन करना इसलिए आपके पास 14 दिन है 14 दिन के अदर आप अच्छे से रिविजिन कर सकते हो थोड़ा स्पीड से करना है इसा नहीं कि लिए बैठ जाओ उसके बाद में आपको करना है जो फूल सबस्के उसके लिए आप कर सकते हो कि आपको पर से पढ़ने सारे फॉर्मूला को रिवाइस कर लेना है बायों के अदर जितने अपने पॉइंट हाइले लाइन से आपने हाइलाइट कि वह पढ़ लेनी है और जो भी अभी लगारा कि को कशो उसको भी कव पर उपर से आपको लग रहा है और कुछ-कुछ डाइग्राम से उनको रिवाइस कर लेना है आपको लगता है कि यह चीज़े में से कंप्लीट नहीं हो पा रही है और कुछ एक्स्रा चीज़ें जो को पढ़नी चाहिए तो यह आप कर सकते हो किसी वीडियो को देख लो कि अपने फ्रेंट से पूछ लो एन फूल से पेपर से आपको करने हैं तो पहला दूसरा और तीसरा यह तीरों मिलाकर इस पॉइंट के अदर बनते हैं और यह आपको करना है सेवन डेस के अंदर यानि वन वीक के अंदर तो अभी तक आपके हो गए तीस दिन प्लस 14 दिन प् आपने टेस्ट भी दिये थे लेकिन 14 दिन के अपने फूल से पांसों के बीच में आ रहे होंगे आपके कोई कैटेग्री हो सकती है तो अभी जो आपने सारी चीजे कर लिए सारी रिविजन कर लिए सारे डाउट के लिए कर लिए सारे जो पेपर करने थे कोशन प्रैक्टि लिए बोल रहा हूं कि जिनकी 600 marks प्यार है तो वह अपने साड़े 600 के लिए ट्राय करें मतलब अपने marks को बढ़ाना है अपनी कमजोर्य को क्लिर करना है और कैसे highest marks को आपको अचीव करना है उसके बारम आपको इस ताइम को सोचना है और वह वो होगी आपकी प्रेपरेशन कोसे चोसाई हो पार रहा है थो उसके ऊपर आप कोशंन कर लीजिए मालत जिए इसके उपर चार से 5 पाशन कर लिजी माले क्वेसे संबज में नहीं आ इतना कुछ करने के बाद भी तो फिर से समझिए उसके उसपर आप सौर्ट एट्स कोशन कर लिए जाकि सारा आपका डाउट के लिर हो जाएगा और जो चीज आपसे नहीं हो पा रही थी और जो चीज आपको 600 प्लस मार्स को लाने से रोक रही थी वह आपसे के लिर हो लिए हैं उन सब को आपको देखी जब आप टेस्ट देते हो तो आपको घर पर बैठकर तीन घंटे के अंदर देना है टाइम को लगा करके और बी आपको जब आप answers को फिल करते हो तो आप क्योंई copy के अंदर कर सकते हो तो जिससे होगा यह कि बाद में आपको आपको आप तो आपको बहुत अधा important होगा किसी भी फेफर को दो जब आप घर पे बैठकर ऐसे टैस्स उसको दो अब आपको चीज कर चेक करनी है कि यार किस वज़े से मेरा जो माक्स है वो कम आ रहे हैं क्या मैं एक परफेक्ट टाइम के अंदर question solve नहीं कर पा रहा हूं क्योंकि मालेज उनका सारा analysis करना है अपनी जो mean problem है उस तक पहुंचना है इसके लिए आपको एक week का साथ दिन का time लगेगा क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है आपको 600 प्लस मार्क्स तक पहुंचने के लिए और सारी कुछ चीज़े करने के लिए उसके बाद में भी आपको paper को कैसे attempt करना है paper को कैसे solve करना है और nature क्या होना चाहिए अपने आपका और आपकी perfect strategy personal strategy paper के लिए क्या होनी चाहिए वो भी important है तो इसके लिए साथ दिन बहुत जादा important होते हैं अब देखिए 51 days पहले हो गए अब यह साथ दिन हो गए final आपके पास तो यह हो गया आपका 58 days का plan अब 58 days के अ अब मैं ready हो चुका हूँ अब बाकी के दिन में क्या करना है तीकि सबसे important चीज होती कि आपके पास reserve कितना है अगर कोई bank भी किसी country का bank भी काम करता है तो वह अपने reserve money के उपर reserve जो पैसा होता है उसके उपर काम करता है और उसकी power होती कि उसके पास reserve में कितना पैसा है आग अगर emergency के अंदर उसको जरूत पढ़े तो वह काफी अच्छे सब्सकों use कर सके वैसा ही आपको use करना है कि आपके पास reserve day होने चाहिए जितना जल्दी start करोगे उतने जयदा आपके पास reserve day होंगे उससे यह होगा कि अगर आप इसारी preparation करने के बाद में कि आपका कोई chapter छू आएंगे इस strategy की बाद बात आती है time table की तो देकि मैं आपको ideal time table बता देता हूं 10-12 गंटे का होना चाहिए जिसके अंदर आप अच्छे से preparation कर सकते हो लेकिन अगर आपको बहुत जल्दी समझ चीज़े समझ में आ जाती है तो आप 8-10 गंटे पढ़ सकते हो अगर आपको बहुत लेड़ से समझ आते हैं तो आप 12-14 गंटे पढ़ सकते हो और perfect time table के लिए क्या होना चाहिए आपका perfect time table और पूरा schedule वह आप मेरी last video को देख सकते हो नाव हम बात करते हैं subject wise strategy की से पहले बात करते हैं physics की देखिए बहुत सारे students के comments आते हैं कि physics के अंदर problem में आप मुझे समझा दीजिए देखिए मैं हमेशा एक best reply देने कोशिच करता हूँ जो कि मैंने खुंदे भी apply किया था आपको कुछ नहीं करना है सीधा सीधा formula आपको use करना है कि read all concepts revise all formulas solve question on each concept practice of lots of questions मतलब सभी concept को अच्छे से पढ़ लो फिर सारे formula को अच्छे से रट लो या फिर अच्छे से समझ लो उसके बाद में जितने भी आपने concept पढ़े हैं उसके उपर question solve कर लो उसके बाद में थोड़ा सार बहुत सारा question होते हैं उसको solve कर लो मतलब एक chapter आ book आपको purchase करनी है अब देखिए यह जो है वो जैमेंस ही है जो कि पहला होता था यह दिर्पली आपको करना गया कि इसके प्रिवेज के questions है और आपको बता देता हूं कि आपको यह जैमेंस के जो हैं वो 2005 से लेकर 2020 तक के जो कि जनवरी के अंदर जैमेंस हुआ था वहां तक है organic and inorganic तो देखिए सबसे important बात है कि बच्चे सबसे बड़ी गलती कर जाते हैं कि इनके अंदर नोट्स के अंदर पड़ जाते हैं मैं आपको बोलोगा कि organic and inorganic के अंदर जो most of 70% से 80% questions आते हैं वो directly NCRT के line से line आते हैं उसके बाद आपको करना यह है कि आपको जो basic chapter 7 को complete करना है सबसे पहले कि आपको अगर physical chemistry के अंदर आपको chemical bonding करना है प्रियोडिक टेबल करना है अगर पढ़ोगे तो आपके 75-80 questions ही बन पाएंगे और वह भी बहुत मुश्किल चांस होता है तो आपको करना यह होगा कि आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी पढ़ना पढ़े का उसके लिए आप notes का यूज कर सकते हो थोड़ा बहुत गाइट का यूज करते हो लेकिन ज marks नहीं आ रहे हैं वो भी high marks जैनि 300 plus marks कैसे आएंगे सबसे बड़ा reason है कि आप चीज़े भूल जाते हैं जब भी आके पास चार option आते हैं उसमें से आप 2 option के बीच में फस्ट जाते हैं क्या यह होगा यह होगा और कुछ जो टिपिकल कोशन होते हैं जिसके अंदर आप तो सबसे इंपोर्टन चीज़े बायोलोजी के अंदर वो है आपका revision revision is the key to success in biology तो जितना जादा revision करोगे उतने चांसे बनेंगे 300 प्लस जाने के और मैं आपको बोलूगा कि at least आप 3-4 बार revision करके ही जाओ तो आपने पहले बास पढ़ लिया तो आपका एक बार हो गया उसके इसके बाद में आप revision करोगे तो आपका दो बार हो गया उसके बाद में आप एक बार कर लोगे तो आपका चार बार होई जाएगा सब कुछ बात करने के बाद लास्टन बात कर लेते हैं important books की important materials की जो कि आपके काम आ सकती है तो इसके सबसे important आपके हो गया notes, NCRT और आपक अब basic हो गया लेकिन इसके अलावा भी आप कुछ चीज़े होती है जो कि क्या काम आ सकती है जो कि आप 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 बढ़के जाओगे तो आपको काफी help होगा उसके बाद में देखिए फिजिस के बात कर लाता है फिजिस के बॉक्स आपके important होती है तो देखिए फिजि आपको करनी है तो आप DC पांडे कर लो या फिर आप RLS नी यूसस आती है उससे आप कर लो अगर आप इसको अप खरीद नहीं सकते हो तो आप यह कर सकते हो कि स्टेटी पर जाकर आप इसके जो PDF है उसको ले सकते हो उसके बाद में chemistry के बात करते हैं NCRT आपको देखिए बह वो औरगनिक के लिए आती है MS चोहान जो की बहुत ही फेमस पोक है लेकिन उसके अंदर बहुत ही जो इमस लेवर की chemistry है वो दे रखी है तो अब इमस तो है नहीं लेकिन नीट लेवर के लिए आपको अगर आप बढ़कर जाओगे तो आपको हो जाएगा आप कर सकते हो कि अगर आपके पास जब बच जाए तो आप MS चोहान खरीद लो अगर आप करोगे तो दम लगाओगे तो तो हफते में आपसे वह हो जाएगी तो आप बात के लिए उसको छोड़ सकते हो लेकिन अभी आप उसको पर्चेस मत कीज़ेगा लेकिन लेकिन इन अर्गनिक के और जो लोगों के फैवरिट है वो है MTG आपको मालूम है आप देखिए इन दोनों बुक को एक साथ पर्चेस करने से कोई मतलब नहीं है आपको कोई एक ही बुक पर्चेस करनी होगी उसके बाएम अगर आप चाहो तो अगर आपसे वह कंप्रेट हो जाए तो आप दूसरी विडिया की जो वेबसाइट या वब ब्लॉक है उसके पर आपको मिल जाएंगे आप जाके गूगल के बसाच कर दीजी इस्टेडीपीडिया फिर आप उसके अंदर चले जाईए फिर आपको सारा जो मैटरिल आपका नीट का और पेपर वगर आपको सारी कुछ मिल तब यह आपके सपने जो हैं वह पूरे हो पाएंगे थैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर की और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया और तो सब्सक